बिवा किये हैं जिसमें वर्टीकाल एक्सिस, स्लेंडर श्पढूडर और टॉल श्पढूडर स्सेग सें पिछ़़े चार वर्शों से जो हमने कार्य किया है उसके आधार पर हमने यह पाया है कि टॉल स्पंडल स्थम सेभ की हाई den treasury सबसे ज्यादा उप्योगी पाया गया है तो उसी सिस्टम में पौधे को कैसे तयार करना है किस तरह से डॉल्प किया जाए उस पर हम आज बात करेंगे शुरुआत करते हैं ट्रेनिंग का मतलग है कि पौधे की शेफ किस तरह की हो ब्रांचिस कैसे निकले उनकी दिशा क्या ह तो उनको किस तरह से सिधाई की जाए उस पर लेकर के तो जब भी हमारे पास नर्श्टम में जो ट्रेनिंग का काम है यह पौधा जैसे लगाया जाता तब ही से शुरू हो जाता है तो पौधा हमारे पास जब आता है किसी भी और्चर्ड में लगाने के लिए तो दो तरह क पौधा जो आता है जो अभी जैसे इंपोर्टर मेटीर आरा पी किसान भाईयों को मिलते है वो फैदर्ड प्लांट से जिसमें शाखाएं पहले सी होती है पहले बात करेंगे अगर आपको विप प्लांट मिला है तो उसको अगर आपने लगाया है तो उसको कैसे आप ट्रे निकलना शुरू होती है और नीचे हमें अगर कहीं डाउट है कि यह नहीं नहीं निकल सकती है तो उसमें हम डिजाइड प्लेस पे नोचिंग से ब्रांच द्वाल्प कर सकते हैं अब उसके बाद क्या होता है जब यह ब्रांचिस आपकी निकल जाती है यहां से जैसे यह निकली है बाद में हमने ड्वाल्प इसी तरह से की है जो हम बात कर रहा हूं तो उन ब्रांचिस को हम क्या करते हैं कि निकली जब यह लगबग 10 से कि आपकी हो जाएं लग बग इतनी आपके पास हो 10-15 cm की तो इसका एंगल इस तरह का एंगल हो ब्रॉड एंगल 90 डिगर स्टीट उसके लिए हम क्लॉथ पिंस का जो कपड़े सुछाने वाली चिम्टिया है उनको उस शाखा पे यह इस तरह से फसा करके ताकि इस पर प्रेश प्रांची को हम नीचे जुकाने के लिए वाइस सिस्टम अगर लगा हुआ है तो वैसे अदर्वाइज आप स्टेम के साथ बांद सकते हैं यसे दागे के साथ इनको हम बांद देते हैं ताकि यह जमीन के समानतर से नीचे तक जुक जाए जैसे यह शाखा है आप देख सते इस तरह से हम चार से पांच ब्रांचे अलग डायरेक्शन में पहले साल में ही चांट लेते हैं तो जैसे मैंने अभी आप से बात की कि जब नहीं निकलने वाली शाखाए हमारी 8-10 cm की हो जाती है तो उनका एंगल स्टेट हो उसके लिए हम कपने वाली चिम्टियों का जैस प्रेशर इस पर डाल देते हैं तो इस तरह से यो टैनी बिल्कुछ सीथ ही आगे गो जाती है और यही टैनी जब इस पिन से एक वाल जाता है जून के महीने तर कि यह लग बाग एक फिट की जाती है 25-30 cm की जब हो जाती है तो अन्दैसे जैसे जैसे इस तरह से आगे करकि इसको जुका देते हैं समंतर से निचे तक यही ट्रीटमेंट हम चार पांच जो शाखां चांटी होती है अलग लग डारेक्शन में और 15-20 cm की दूरी पर चारो दिशों में इस तरह से इनको चांटने के बाद बाद देते हैं पहले साल में हमने यही करना होता है दूस कि दूसरे साल इंको बांदने की जुटथ नहीं पड़ती हैं बांदने की वियसे इस पह डॉल पहो जाते हैं और मैजिकली भ्रूटिक बंजाती है घर चैक हो जाती है और उसके साथ साथ में तन भी आप देख सकते हो इह 낌 कि अपल दूसे साल इसके बाद लीडर पर फिर और इस तरह से थोड़ा साथ स्किन को निकाल करके छब डिंग सकते हैं यह आपका ये नोचिंग इस तरह से नोचिंग करके हम यह पक्क्य तोर appe?", एक दो एक ब्रांच इस तरह लेते हैं और जैसे सिस्टम है दस फीट कि तक इसको जाने देते हैं बाद बाद में आती है हर साल इस तरह से ब्रांच इस चांड दे पूरी हाइट तक और दस की फूर्ध की फृदर राइट ना हूँ या तो किसी वीक ब्रांच पे जैसे अभी आप देख सकते हैं, लीडर हमारा बैंड करके, बांद देते हैं और बैंड करने के के बाद जो एक शूटाती है, उसको काठ देते हैं, तो फड़र गरोथ नहीं हो पाती है तो जहां तक ट्रेनिंग का है जब हम ब्रांची सीधी लेकर के होरीजेंटर से बिलो तक जुकाते हैं यही हमारा टॉल स्पिंडल सिस्टम है इसे क्या है लेटर के हम ग्रोथ चेक करते हैं और स्पारफॉर्मेशन ज्यादा हो अच्छी फ्रूटिंग हो पाए लाइट इतने सारे स्पाइब हो जाएंगे यह सारा फ्रूटिंग वाला पोर्शन हो जाएगा अब जो दूसरी में बात कि थी बाकी सिस्टम यही रहता है अगर फैदर प्रांट है और उससे इस तरह है कि मेरे बस ब्रांचीज है तीन-चार तो हम सिर्फ और सिर्फ तीन ज्यादा स्टम चार यह ज्यादा देने वाली है उनको Um निकाल देते हैं पीवल कट या डच कट से उसको अप स्टब छोड़ देते होंupp तो आप क्यांची वर्टिकली ऐसे ना चला करके ऐसे चलाते हैं ऐसे पगड़के फिर आप कट मारते हैं उसे क्या यहां पर चोटा स्थप बचता है उसके नीचे से जहां से शाखा निकलती है अगर पर इस ट्रॉंग है तो आपको इस तक से निकालना ताकि वहां से करते हैं वैसी स्थेट आगे बढ़ती है और उसमें फिर फैदर प्रांट में लीडर को हम नहीं काटते हैं लेकिन जहां तक हमने दो या तीन ब्रांची ऐसे चांटी होती है उस पे लीडर पे उस ब्रांचे ऊंपर शाखाएं बिना काटे हुए टॉप को निकलने के चांस लाग वाग एक फिटकी हो जाए तो उसको जून जुलाई में बांध दिया करने के साथ और एक बार जब टेरी ट्रेंड हो जाती है तो फिर उसके बाद इनको कुछ करने की जूटने पड़ती है नई शाखाएं इस तरह से कंटिनूस नी जब तक नहीं पहुच पाती है त इनको हम शुरूओ में едम करते हैं गिसंबर जल्यन करते हैं इस तरह की ब्रॉंची में तो नहीं रखनी है उनको हम बिलकुल जहीं सframe निकाल देतें पूरी पूरी ब्रांच बैसे लेकिन जो इस तरह की ब्रांचीस है इनको ब्या गटिए वीक ब्रांचीज पातने है यहां भी स्पर्डवर्प हो जाएगा और इसकी फर्दर ग्रोफ चैक हो जाएगी यह शुरू में क्या करते हैं जब यह ब्रंच इसमें से अप्लाइट ब्रंची जाने लगती जैसे इतनी हैं तो इनकी पिंचिंग कर देते हैं इसका तॉप निकाल दे उसे क्या होता है कि य प्रुणी के टाइम निकाल देते हैं इस तरह से और जो इस तरह की ब्रंची है नीचे यह सब आगे मुस्ट आप टाइम आपको मेरा कि फोग तो रहती है दो दो तीन तीन हो जाती है तो यहां हमको सिंगल यह करनी होती है आपको सिर्फ एसे एक रखनी है और प्राइट ज इसको हम पर रिंग पे भी काट सकते हैं रिंग पे काटना आप समझ सकते हैं यह बनावा है यह ब्रांच यहां थी जा तो यह यह तो आपको यह तो इसी पोर्शन पे काट दे चोटा सा स्टब छोड़ते तो इसमें से जो भी फर्दर डॉलप होगा वहां से शाखा नहीं आप तो यह आपर अगर ऑगर यह तो काट करके हैं कि हमको कहां रखना, या तो इसको तुक रेक पर काट दे तो इस वह स्ट्रॉझ भी पर निकलती और यह थो बेना हुआ है इस दिपकर श्रींकर करके भी आप सकते हैं और बड्र निकालते कंगर निकलते क्वे पर प्रों करेंगे कि जब हमने ये ट्रेनिंग सिस्टम जैसे कंप्रीट कर दिया है पूरी इसकी ब्रांचिस बन गी है तो हमारे स्पर जो इन पे बने हुए है इन स्पर की लाइफ है तब तक ही अच्छी फ्रूटिंग देते हैं तो या तो स्पर की रिन्यूल करनी पड़ती है दूसर रिप्लेस करनी होती है ताकि उसी की जगह पर नई ब्रांचिस आए और वह बीक ब्रांचिस आए उस पर नए डंग से स्पर फॉर्मेशन हो और हम कर्टिरूसली फ्रूटिंग दे सके तो एक रिसाइक्लिंग ब्रांचिस हम चलाते रहते हैं तो उसमें क्या है जैसे मैं ड करते हैं तो इसमें जैसे हम देख सकते हैं कि अच्छी तरह से एरेशन हो सकती है प्लांट के नहीं भागता है पूरी संडाइट अंदर तक आती है तो जहां प्रूट लगेगा एवन अगर यहां पर में तने भी फूट आता है तो हमारे पास पूरी लाइट मिलती है पूरा अच्छी तरह से कहला रहता है और प्रोड़क्टिविटी अच्छी मेंटेन हो सकती है तो इस टेलिक सिस्टम को रहे हो तो हम ब्यालिस मेट्रिक टन के आस तो आप देखाएंगे कि अंगरोनी भाग तक अगर लाइट नहीं पहुंचती है तो अगर लाइट नहीं पहुंचती है तो अगरोनी भागों में शेट की वएज से अच्छा कलर और अच्छी पूड़क्विटी आपे नहीं मिल पाती है तेंक्यू जैसा मैं थोले पहले कांगर की फलो उसमों लिए डिस्ट्राइन करते हैं उसमें किस तरह से जो हमने शिस्टम डिसक्श् किया है अभी किस तरह से तो मौडिफाइड सेंट्रलेर सिस्टम में हमारा जो ब्रांची हम लेते हैं वो पंताली से साथ डिगरी के अंगल पर वो स्टेट नहीं यहां से इस तरह कि अगर ब्रांची रहती है तो उसमें क्या ड्रॉबैक